Next theorem है हमारे पास The interior of a set means A interior is the largest open subset of A हमें तीन चीज़े प्रूफ करके दिखा दिए हैं कि A interior क्या होना चाहिए subset of A होना चाहिए A interior एक open set होना चाहिए और इस तरह के जितने भी sets हैं A interior उन सब में से सबसे largest होना चाहिए अब A interior एक open set होना चाहिए इसका proof तो अभी हमने last lecture में बताया था कि A interior is an open set ठीक है तो अब हमारे पास क्या-क्या बच गया दिखाने के लिए कि A interior subset है A का और जितने भी open subsets of A हैं उन में से सबसे largest ground है A interior ठीक लेकिन अगर paper में यह theorem आती है तो आपको तीनों चीजों के proof देने पड़ेंगे suppose यह डाई नंबर का question आता है तो इसमें से इतने part का proof है 0.5 largest का proof भी है 0.5 और open का proof है 1.5 तो कई बच्चे क्या गलती करते हैं open का proof नहीं डालते हैं सिर्फ largest का और subset of A का proof डाल रहते हैं तो उससे उनको सिर्फ डाई में से A की नंबर मिलेगा ठीक है तो आपको तीनों चीजों का proof डालना है largest का भी open set का भी और subset of A का भी तो सबसे पहले हम proof करेंगे कि A interior is a subset of A ठीक तो हमें सबसे पहले दिखा लेट A interior be the interior set of A और अब इसको हमें सबसे दिखाना है किसका? A का A interior को हमें सबसे दिखाना है A का सबसे दिखाने के लिए हम क्या करते हैं यहां से element लेके चलेंगे और उसको A में पहुँचा देंगे तो हमने लिया let x belongs to A interior यहां से लिया x belongs to A interior का मतलब x is interior point of A interior point भी definition लगा दो क्या होती है there exists epsilon greater than 0 such that there exists epsilon greater than 0 such that x belongs to open interval and this is a subset of A x कहां जा रहे हैं? interval में interval के सारे point कहां जा रहे हैं? A में so खुल मिला कर x कहां गया? A में खीक है? उठाय कहां से था? interior में से पुँचा कहां दिया A में इसका मतलब A interior के सारे के सारे point किस में जा रहे हैं? A में so A interior is a subset of A also A interior is an open set यह हम अल्रड़ी proof कर चुके हैं लेकिन आपको paper में इसको proof करके दिखाना है तो मैं यहां दिख जेती हूँ prove it इसका proof आपको डालना है ठीक है? hence कुल में लाकर क्या क्या proof हो गया? कि A interior is an open और subset of A अब हमें दिखाना है कि और जितने भी open subsets of A हैं उन सब में से largest कौन होना चाहिए? A interior तो इसलिए हमने B क्या ले लिया? कोई और open subset of A let B be another open subset of A और हमें दिखाना है कि B subset होना चाहिए A interior का मतलब कि A interior इस तरह के B से क्या होना चाहिए? largest होना चाहिए ठीक है? अगर B empty है तो empty set तो हर किसी का subset होता ही है ठीक है? तो B subset हो जाएगा A interior का बुसरा case क्या है? अगर B no on empty है तो भी हमें B को किसका subset दिखाना है? A interior का उसके लिए हम B में से element लेकर चलेंगे और A interior में पहुंचा देंगे तो हमने लिया let x be an element of B ठीक है? उसके बाद B क्या था? open और subset of A अभी हम open होना यूज़ कर रहे है now B is an open set open set की क्या definition होती है? कि आप उसका कोई भी point लो तो आपको उस point और उस set के बीच में एक open interval मिल जाएगा तो thus there exists epsilon greater than 0 such that आपको उस point और उस set के बीच में open interval मिल गया ठीक है? लेकिन B subset further किसका था? A का but B is the subset of A इन दोन लाइन को combine कर दो X जा रहा है interval में interval जा रहा है B में B जा रहा है A में तो interval कहां चला गया? A में और X interval में जा रहा है वो ऐसे कासा? ये किस चीज की definition है? X is interior point of A या A is neighborhood of X दोनोंगी चीज़े यहाले ली therefore X belongs to A interior क्योंकि X A का interior point है उठाया किस में से था? B में से हो जा दिया A interior में दस जितने भी points B में है वो सारे के सारे कहां जा रहे हैं A interior में therefore B is a subset of A interior इसका मतब जितने भी sets open subsets of A है A interior उन सब में से सबसे बढ़ा है this shows that A interior is the largest open subset of A